दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं IT सेक्टर के बारे में। IT सेक्टर के अंदर आज आपको बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिली है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप देखेंगे तो Nifty bank, Nifty auto, Nifty fin service सभी आपको बहुत ही शानदार प्लस में यहाँ पर देखने को मिले। साथ ही साथ अगर हम निफ्टी मीडिया की बात करें, निफ्टी मेटल की बात करें, Nifty PSU bank, Nifty private bank of Nifty realty, सभी सेक्टर आज हमें एक पॉजिटिव वे में देखने को मिले। सिर्फ एक सेक्टर को छोड़कर, वो है निफ्टी आईटी। IT सेक्टर आज पूरी तरीके से क्रैश होते हुए हमें देखने को मिला है, जिसमें लगभग निफ्टी आईटी के अंदर हमें 2.88% तक की बड़ी गिरावट यहां पर देखने को मिली। इसके पीछे एक बड़ी वजह यहां पर निकल कर आई है, जो कि आगे वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं, तो वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा। साथ ही साथ अगर आपने चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, IT सेक्टर का डाटा मैंने आपके सामने ओपन कर रखा है, जो कि रिसेंटली आज ही के दिन का है, मार्केट आवर्स के बाद का ही ये डाटा है, जिसमें अगर सबसे बड़ी गिरावट देखें हम तो सबसे बड़ी गिरावट हमें माइंडट्री के अंदर देखने को मिली, लगभग 5.65 यानी कि लगभग साढ़े पाँच परसेंट से भी ज़्यादा की गिरावट आज हमें माइंडट्री के अंदर देखने को मिली। एचसीएल टेक की बात करें तो लगभग साढ़े चार परसेंट की गिरावट, एलटीआई के अंदर लगभग 3.89% तक की गिरावट, Coforge, Mphasis, Tech Mahindra, Wipro, OFSS, Infosys, TCS यानी कि ऑलमोस्ट सभी IT सेक्टर के शेयर्स आज आपको बुरी तरीके से क्रैश होते हुए देखने को मिले हैं। तो अब मैं इसके पीछे का आपको रीज़न बताऊं उसके पहले एक चीज़ कंफर्म कर देना चाहता हूं कि ये जितनी भी आईटी कंपनी आपको यहां पर एट प्रेजेंट स्क्रीन पर देखने को मिल रही है, एक भी कंपनी यहां पर बुरी नहीं है। जी हां दोस्तों, अगर आपने फंडामेंटली इन कंपनियों के रिजल्ट को अगर एनालिसिस किया होगा तो सभी कंपनियां बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस देते हुए आ रही हैं। और साथ ही साथ जिस प्रकार के एसेंचर के नंबर भी हमें यहां पर क्वार्टर फोर के देखने को मिले हैं, डेफिनेटली यहां पर क्वार्टर टू के नंबर जो इंडियन आईटी कंपनियों के आने वाले हैं वो भी बेहतरीन आने की उम्मीदें हैं। आज के दिन जो हमें बड़ी गिरावट देखने को मिली उसके पीछे का अगर मैं आपको मेन रीजन बताऊं तो वो यहां पर आप समझ सकते हैं कि डॉलर के प्राइस जो आपको 25 सितंबर के दिन में यहां पर लगभग 74 रुपीस देखने को मिल रहे थे, वो ही डॉलर आज के दिन काफी ज्यादा वीक हमें देखने को मिला है। जी हां दोस्तों, आज के दिन हमें डॉलर की प्राइस लगभग 73.62 रुपीस तक जाते हुए देखने को मिली है और इसी प्राइस वेरिएशन के कारण आज हमें आईटी सेक्टर के अंदर भी इतने बड़े करेक्शंस आते हुए देखने को मिले हैं। अब आप यहां पर छोटा सा फंडामेंटल में आपका जो छोटा सा डाउट है वो क्लियर करना चाहता हूं कि डॉलर के रेट से इंडियन आईटी सेक्टर को कैसे इंपैक्ट पड़ता है। तो यहां पर मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आईटी सेक्टर कंपनियों को जो रेवेन्यू जनरेट होता है वो सबसे ज्यादा डॉलर के रूप में ही जनरेट होता है। तो यहाँ पर अगर डॉलर वीक होगा तो अल्टीमेटली IT सेक्टर भी आपको वीक देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर एक सिनारियो को आप हमेशा याद रखिएगा, अगर डॉलर मजबूत होगा तो IT सेक्टर भी मजबूत होगा, शानदार तेजी देखने को मिलेगी। लेकिन अगर डॉलर वीक होगा इंडियन रुपीस के कंपैरिजन में तो उसका प्रेशर आपको IT सेक्टर के ऊपर भी देखने को मिलेगा। और यही चीज आज के ट्रेडिंग सेशन में हमें IT सेक्टर के अंदर देखने को मिली है। चलिए, ये तो बात हो गई कि आपको इन शेयर्स के अंदर गिरावट क्यों देखने को मिली, लेकिन अब बात कर लेते हैं कि इस गिरावट का आपको फायदा कैसे उठाना है और किन शेयर्स को आपको यहां पर अपनी पोर्टफोलियो में ऐड करते हुए चलना है। सबसे पहले शेयर्स की बात करें जहां पर L&T यानी कि लार्सन एंड टुब्रो, जहां पर आज के ट्रेडिंग सेशन में हमें लगभग चार परसेंट तक की गिरावट इस शेयर के अंदर देखने को मिली है। लेकिन अगर ये शेयर्स आपको 5500 के सपोर्ट पर यहां पर अवेलेबल होता है, यानी कि पचपन सौ रुपए के लेवल्स पर अगर आपको ये शेयर मिलता है तो बिल्कुल भी इस शेयर्स को मिस मत करिएगा, क्योंकि ये शेयर फंडामेंटली कंपनी बहुत ही स्ट्रांग है और क्वार्टर टू के रिजल्ट जैसे ही आपको अक्टूबर मंथ में L&T के देखने को मिलेंगे, वापस इस शेयर्स की प्राइस के अंदर आपको सिक्स थाउजेंड तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। अनदर शेयर्स के बारे में बात करें जिसका नाम है HCL Technologies Limited, तो HCL के अंदर भी आज के दिन हमें लगभग साढ़े चार परसेंट से तक की गिरावट यहां पर देखने को मिली है। और HCL के अंदर भी अगर आपने खरीदारी कर रखी है तो ये शेयर्स भी IT सेक्टर के अंदर बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस आपको फ्यूचर में बनाकर दे सकता है। यहाँ पर अगर HCL Technologies के अंदर भी करेक्शंस आते हैं और अगर ये शेयर्स भी आपको ग्यारह सौ पचास रुपये के लेवल्स पर अगर मिलता है तो डेफिनेटली आप यहाँ पर भी फ्रेश बाइंग कर सकते हैं। और अगर आपने इस शेयर के अंदर कंटिन्यूसली खरीदारी कर रखी है तो यहाँ पर आप इस गिरावट में एवरेजिंग कर सकते हैं और अपने पोजीशंस को लॉन्ग टर्म पर्पज से कंटिन्यू कर सकते हैं। अगले शेयर्स के बारे में बात कर लें जिसका नाम है माइंडट्री लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, माइंडट्री के अंदर आज आपको सबसे बड़ी गिरावट देखने को मिली, लगभग साढ़े पाँच परसेंट तक की बड़ी गिरावट हमें यहाँ पर देखने को मिली है। लेकिन अगर आप माइंडट्री के पिछले एक महीने की परफॉर्मेंस को अगर चेक करेंगे तो यानी कि अगस्त मंथ में जिस शेयर की प्राइस आपको लगभग अट्ठाईस सौ रुपये के अप्रॉक्स देखने को मिल रही थी, जिसकी करंट शेयर प्राइस आपको लगभग तिरालीस सौ रुपये के करीबन देखने को मिल रही है। यानी कि with in a one month company ने मल्टी बैगर रिटर्न्स यहां पर अपने शेयर होल्डर्स को बनाकर दिए हैं। और माइंडट्री की परफॉर्मेंस इसके रिजल्ट के अकॉर्डिंग अभी और भी ज़्यादा यहां पर आपको इसके अंदर अपवर्ड के मूवमेंट देखने को मिल सकते हैं। साथ ही साथ फोर्थ IT company जिसको आप पिक करके चल सकते हैं इस गिरावट में, उसका नाम है कोफोर्ज लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, कोफोर्ज लिमिटेड के अंदर भी आज के दिन आपको लगभग सवा चार परसेंट तक की बड़ी गिरावट यहाँ पर देखने को मिली है। लेकिन कोफोर्ज लिमिटेड भी अगर आपको ये शेयर पाँच हज़ार दो सौ रुपये के लेवल्स पर मिलता है तो आप इस शेयर्स के अंदर भी फ्रेश बाइंग करके चल सकते हैं, क्योंकि कोफोर्ज के भी जो टारगेट है क्वार्टर टू के रिजल्ट होने अनाउंस होने के बाद में ये शेयर भी आपको छः हज़ार रुपये के लेवल्स पर देखने को मिल सकता है। यानी कि ऑलमोस्ट यहाँ पर जो चार शेयर मैंने आपके साथ शेयर करे हैं, जिसमें कोफोर्ज, HCL, L N T and साथ ही साथ माइंडट्री को आप पिक करके चल सकते हैं। अब आपका एक और डाउट यहाँ पर आ रहा होगा कि INFOSYS, WIPRO, T C S, Happiest Mind को मैंने यहाँ पर इंक्लूड क्यों नहीं किया है। तो ये कंपनियाँ ऑलरेडी वेल सेटल्ड है और अगर इनके अंदर आपने इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो 5 स्टार शेयर्स की कैटेगरी में ये आते हैं, जिसके अंदर आप 100% अपनी पोजीशंस को कंटिन्यू कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर ऐसी IT कंपनियाँ जो कि यहाँ पर रिकवरी के मोड में हमें देखने को मिल रही है और आने वाले टाइम में बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस बनाकर दे सकती है, तो डेफिनेटली इन चारों कंपनियों को आप अपनी रडार में रख सकते हैं, अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं और जैसे ही यहाँ पर कोई बड़ी गिरावट होती है आप इन्हें पिक करके चल सकते हैं। तो अल्टीमेटली कंक्लूजन यही है कि आपको इस गिरावट से बिल्कुल भी घबराना नहीं है, क्योंकि एसेंचर के जिस प्रकार से हमें नंबर्स देखने को मिले हैं, इंडियन IT फर्म्स के नंबर्स भी बहुत ही बेहतरीन आने की उम्मीदें हैं। तो यहाँ पर ये जो गिरावट है ये सिर्फ डॉलर के वीक होने का रीज़न है और अगर यहाँ पर कुछ और भी बड़ी अपडेट्स यहाँ पर निकल कर आती है तो वो आपको हमारे Telegram Channel से अपडेट कर दी जाएगी। यदि आपने अभी तक Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। ऐसी ही इंपॉर्टेंट और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड। साथ ही साथ IT सेक्टर की फर्म्स के कंपनियों के बारे में अगर आपकी कोई क्यूरी है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं।